सब्सक्राइब कीजिए इन्फराटेक यूट्यूब चैनल को और इस बेल आइकन को दबाएए हमारी लेटस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए हेलो फ्रेंड्स इन्फराटेक यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है तो चली शुरू करते हैं इस वीडियो को लेटस गेट स्टार्टेड इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि शाओमी रैड्मी ने अपनी एक स्मार्ट टीवी को लांच कर दिया है इस स्मार्ट टीवी का साइज 98 इंच का है उस स्मार्ट टीवी का नाम है स्मार्ट टीवी मैक्स स्मार्ट फोन निर्माता कमपनी शाओमी ने रैड्मी स्मार्ट टीवी मैक्स को चाइना में लांच कर दिया है इस Smart TV के खास बात ये है कि इसका डिस्पले 98 इंच का है जो 4K HDR को सपोर्ट करता है इसके अलावा कमपनी ने इस TV में Dolby Sound System के साथ कई सारे खास फीचर्स दिये हैं हलाकि इस TV के अधर कंट्रीज में लाँच होने को लेकर अभी कोई इन्फॉमेशन नहीं मिली है शाउमी के लेटेस्ट Redmi Smart TV Max की प्राइस 19,999 चीनी युवान यानि करीब 2,15,400 इंडियन रुपीज है इस TV की सेल 9 अप्रेल से स्टार्ट होगी आपको बता दें कि कमपनी ने इससे पहले इंडियन मार्केट में कम कीमत वाले कई Smart TV लाँच किये थे Redmi Smart TV Max के स्पेसिफिकेशन की बात करें तो कमपनी ने इस TV में 98 इंच का 4K HDR डिस्पले दिया है जो यूजर्स को सिनेमा हॉल का एहसास दिलाता है साथ ही इस TV में बहतर पर्फॉर्फॉर्मेंस के लिए Artificial Intelligence, 4GB RAM, 64GB Storage, 1.9 GHz, M-Logic, T972 Quad-Core Chip और Patchwall UI का सपोर्ट दिया गया है इसके लावा यूजर्स को कनेक्टिबिटी के लिए इस TV में Bluetooth, HDMI port और Voice Control System मिला है यूजर्स को बहतरीन साउंड के लिए कमपनी ने इस TV में Dolby plus DTS sound system दिया है इसके साथ ही इसमें speakers के साथ bass मौझूद है जो बहत शांदार sound और produce करते हैं तो फिलाल ये TV अभी चाइना में लॉंच हुआ है इंडिया में लॉंच के वारे में अभी कोई information नहीं आई है फिलाल इस वीडियो में इतना ही उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो समझ में आ गया होगा इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद मिलते हैं आपसे नई वीडियो में थैंक्स पर वाचिंग दिस वीडियो थैंक्स